अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ने जा रहे हैं एडवेंचर की एक नेक्स्ट फॉर्म जिसको हम कहते हैं फिक्शनल एडवेंचर, और देखेंगे कि उसकी क्या इंपॉर्टेंट फीचर है ताकि हम समझ सकें और एक अच्छी कहानी चूज़ अप कर सकें। तो एक अच्छा जो फिक्शनल एडवेंचर है उसके अंदर हमेशा एक प्रोटोगोनिस्ट होता है। प्रोटोगोनिस्ट कौन होता है? वो हीरो जो कि बुनियादी तौर पे उस एडवेंचर पे निकला होता है और वो बहुत अहम काम करने जा रहा होता है। उसको हम क्या कहते हैं? मेन कैरेक्टर कहते हैं। अब वो किसी एडवेंचर पे जा रहा है या क्वेस्ट पे जा रहा है तो हमें सबसे पहले we need to find out who is this hero. Hero को ज़रूर कोई ना कोई प्रॉब्लम और गोल का सामना करना चाहिए एक एडवेंचर के अंदर फिक्शनल, ताकि वो किसी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके या कोई अहम चीज़ फाइंड आउट कर सके। और बुनियादी तौर पे यही एक मोटिवेशनल फैक्टर होता है जिसकी वजह से हीरो एक जर्नी पे जा रहा होता है या उस एडवेंचर पे जा रहा होता है टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम. हमारे पास जो फिक्शनल एडवेंचर होता है उसके अंदर इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि वो कहाँ सेटअप किया गया है, कहाँ प्लेस अप किया गया है, सो वो हीरो कौन है और वो किस सफ़र पे जा रहा है, वो सफ़र कहाँ उसको लेके जा रहा है, वो कौन सी जगह है, वो कौन सा मुल्क है, वो कौन सा दौर है। सो उसकी डिस्क्रिप्शन देना इंपॉर्टेंट है ताकि सेटिंग समझ आए तो हमें समझ आ सके उसका कॉन्टेक्स्ट कि वो हीरो किस ज़माने में बैठा हुआ है। आ, उसका एक डायलेमा और डेंजर को इनकाउंटर करना बहुत ही ज़रूरी है जो कि अमूमन कहानी के मिडल के अंदर आता है और जिसके बाद वो हीरो उस डायलेमा या उस डेंजर से निकलने के क्रिएटिव मेथड सोचता है और उससे वो निकल जाता है। तो हमें इन क्रिएटिव मेथड्स को पढ़ने में और उसके जो क्रिएटिव स्ट्रैटेजीज़ हैं उसके साथ गो थ्रू होने में हमें बहुत ही मज़ा आता है। एट द एंडिंग में जो इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि हम ये भी ज़रूर बताते हैं आपकी फिक्शनल एडवेंचर्स के अंदर कि अब हीरो ने अपना टास्क पूरा कर लिया, उसने डेंजर से गुजर लिया, अब कहानी अपने एंड की तरफ है, वो क्या करेगा, क्या वो नए एडवेंचर पे जा रहा है या वो अपने घर जा रहा है। अच्छी एडवेंचर कहानी के अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो आपको एक ऐसी दुनिया के अंदर ले जाती है जो एक्चुअली आपकी दुनिया नहीं होती, वो ऑथर की दुनिया होती है जो उसने आपकी इमेजिनेशन में डेवलप की होती है वाया राइटिंग। सो जब आप उस कहानी को पढ़ रहे होते हैं तो आपको ऐसे लगता है कि वो हीरो अकेला नहीं जा रहा, आप उस हीरो के साथ साथ उन तमाम जगहों से जा रहे हैं और वो तमाम डेंजर, तमाम थ्रिल, तमाम फीलिंग्स जो हैं वो आपको महसूस हो रही होती हैं। कई दफ़ा हम कहानी पढ़ते हैं तो हम वाकई डर जाते हैं और उसके बाद हम बिल्कुल उस कहानी को तेज़ी से पढ़ रहे होते हैं कि देखें कि इसका एंड अप क्या होगा, ये कैसे सिचुएशन से निकलेगा। तो these are the important elements of a very very good fictional adventure. आपकी जो कहानी है वो अपने रीडर को कैप्चर कर लेती है किस तरीके से कि एक अच्छी इंटरेस्टिंग कहानी जो होती है उसके अंदर आपको ऐसे लगने लग जाता है कि आप हीरो के साथ साथ वो तमाम चीज़ों को एक्सपीरियंसेस कर रहे हैं। आ, कई दफ़ा हम किताब बंद करते हैं और जाके अपने बैकयार्ड पे देखते हैं, लॉन में देखते हैं कि क्या वहाँ इस किस्म की क्रिएचर्स मौजूद हैं जो कि मैं कहानी में पढ़ रही हूँ। ये।
फीलिंग्स जो हैं बुनियादी तौर पे हमें कन्विंस कर लेती हैं कि कहानी is realistic, it is something that is close to the real life. वो हमारी फीलिंग्स से कनेक्ट हो जाती हैं। सो ये कहानियाँ हमें बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से हमारे इमोशंस को इंगेज करती हैं। आ, ऐसी कहानियाँ पढ़ने के बाद हम कई दफ़ा ये भी सोचते हैं कि ये कौन सी जगह थी, ये कौन से रिवर थे, ये कौन सी ज, आ, ऐसे महल थे या ये कौन से खाने या कस्टम्स थे। अमूमन जब हम ट्रैवल कर रहे होते हैं या हम कोई और हिस्ट्री की बुक्स पढ़ रहे होते हैं तो हमें ख्याल आता है कि उस ऑथर ने कहीं इसी जगह का जिक्र तो नहीं किया, तो वो हमें एक डिफरेंट किस्म का कनेक्शन और फीलिंग देती है।